गुड आफ्टरनून, मेरा नाम है लक्ष्य आनंद और मैं स्वागत करता हूं SSC lab के यूट्यूब चैनल में। जितने भी बच्चे देख रहे हैं सबका हार्दिक हार्दिक स्वागत। कैसे हैं आप सब लोग? नमस्कार, कैसे हैं आप सब लोग? मेरा नाम है लक्ष्य आनंद और मैं स्वागत करता हूं आप लोगों का SSC lab के यूट्यूब चैनल में। फिर से जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए कैसे हैं आप सब लोग। बढ़िया हैं, आशा करता हूं मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। <clears throat> मुझे कमेंट करके थोड़ा बता दीजिए, जल्दी कमेंट करके कि मेरी आवाज़ आप लोगों तक पहुंच रही है, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है? बस बढ़िया है। चलिए चलिए फिर शुरुआत करते हैं नए सेशन की तरफ, अपने फिर से अपना एक नया सेशन, नए क्वेश्चंस की तरफ। हम लोग railway में जो भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पूछे गए हैं उसी के रिगार्डिंग हम लोग हम लोग कैरी करेंगे इस लेक्चर को। और जो भी प्रीवियस ईयर सवाल आपके पूछे गए हैं, चाहे वो NTPC हो, आपका RPF SI हो, कांस्टेबल हो, उसी को मद्देनजर रखते हुए कुछ सवाल आप लोगों के लिए मैं लेके आया हूं। चलिए शुरुआत करते हैं फिर। बताइए क्वेश्चन नंबर वन का आंसर क्या हो जाएगा? नॉर्मल सा क्वेश्चन है, कह रहा है कि जो सिग्ने एक रुपए का नोट होता है उस पर किसका साइन होता है, बताइए। वो signature is on one rupee note. वैसे ज्यादातर आप लोगों ने देख रखा होगा कि जो <clears throat> आपका वो होता है, जो नोट्स वगैरह होते हैं, भारत की जो करेंसी होती है उस पर जो साइन होते हैं वो गवर्नर के होते हैं ना, आरबीआई गवर्नर के साइन आपको देखने को मिलेंगे। अब क्वेश्चन पूछ रहा है कि जो एक रुपए का नोट होता है उस पर साइन किसके होते हैं। अब ऑब्वियस वाली बात है, अगर पूछ रहा है तो आरबीआई गवर्नर के नहीं होंगे। क्या आंसर आएगा क्वेश्चन नंबर वन का? जल्दी से कमेंट करके आंसर बताएंगे। क्या आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर वन का आंसर क्या हो जाएगा? Whose signature Reserve Bank of governor के देखो साइन होते हैं हर करेंसी पे, जितनी भी करेंसियां हैं, जितनी भी नोट वगैरह हैं, उन पे हर पे करेंसी पे किसके साइन होते हैं? गवर्नर के। All currency note, all currency.
किनके होते हैं? रिजर्व बैंक ऑफ गवर्नर के। लेकिन अगर आपको पूछा जाएगा वन रुपी नोट पे किसके होते हैं तो आप क्या आंसर करेंगे? फाइनेंस सेक्रेटरी जो होता है हमारा, वित्त सचिव जो होते हैं उनके साइन होते हैं, याद रखिएगा, ठीक है। देखो गवर्नर के होते हैं हर करेंसी पे, याद रखना, फाइनेंस सेक्रेटरी के होते हैं एक रुपए के। अब अगर पूछा जाएगा आरबीआई के गवर्नर इस समय कौन है तो क्या आंसर करेंगे? जल्दी से मुझे कमेंट करके बताइएगा, आरबीआई के गवर्नर अगर आपसे पूछा जाएगा तो क्या आंसर करेंगे? शक्तिकांत दास है। कौन है आपके? शक्तिकांत दास, शक्तिकांत दास, ठीक। चलिए, कह रहा है कि जो टोटल ड्यूरेशन होता है हॉकी मैच का वो कितना होता है? हॉकी मैच का टोटल जो ड्यूरेशन है वो कितना होता है, जल्दी से कमेंट करके बताएंगे। हॉकी देखो, जब चक दे इंडिया पिक्चर आई थी तो शाहरुख खान का डायलॉग था, है ना, ये कितने मिनट है? ये सत्तर मिनट बोले थे या साठ मिनट बोले थे, बताइए। हॉकी से संबंधित कभी अगर आपको पूछा जाए कि हम लोगों ने, देखो याद रखिएगा, ओलंपिक गेम्स के इतिहास में अगर किसी टीम ने सबसे ज्यादा गोल्ड जीते हैं हॉकी में स्पेशली, और हमने ओलंपिक के इतिहास में भारत ने अगर सबसे ज्यादा गोल्ड जीते हैं तो वो किस में जीते हैं? हॉकी में ही जीते हैं, याद रखिएगा। पहले कितना होता था? पहले सत्तर मिनट का होता था, अब कितना है ये? साठ मिनट का होता है, याद रखिएगा। पंद्रह पंद्रह मिनट के चार क्वार्टर होते हैं, पंद्रह पंद्रह मिनट के चार क्वार्टर होते हैं। अब साठ मिनट का गेम होता है। पहले कितने का होता था ये? सत्तर का होता था, ठीक। चलिए बहुत बढ़िया, very good. Question number three बताएंगे क्या कह रहा है। Who among the following founded the Brahmo Samaj. देखो Brahmo Samaj in the nineteen century. मैंने आपको ट्रिक भी बताई है, कभी अगर आपसे पूछा जाए, देखो दो समाज पूछे जाते हैं दोस्तों, याद रखिएगा। एक होता है ब्रह्मो समाज, दूसरा पूछेगा आपसे कौन सा? आर्य समाज पूछेगा। कौन सा पूछेगा? आर्य समाज। बताइए क्या आंसर हो जाएगा, ब्रह्मो समाज और आर्य समाज। सी आंसर कर रहे हैं, डी कर रहे हैं। देखिए ब्रह्मो समाज पूछेगा तो याद रखना है आपको क्या बच्चा, बी आर, ठीक है। बी आर चोपड़ा साहब का नाम याद होगा आप लोगों को, रामायण बनाई थी जिस महान कलाकार ने रामायण टेलीविजन पे सबसे पहली बार जो आई थी बी आर चोपड़ा, तो बी आर होगा। ब्रह्मो समाज, ब्रह्मो समाज ने कौन सा found, Brahmo Samaj was founded by Raja Ram Mohan Roy, ठीक है, राजा राम Mohan Roy. Raja Ram Mohan Roy founded what? Brahmo Samaj, याद रखिएगा। कब स्थापना करी गई थी? 1828 में स्थापना करी गई थी। अगर पूछा जाएगा आर्य समाज की स्थापना कब हुई थी, तो ये हुई थी 1875 में। किसने अगर करी थी स्थापना पूछेगा, दयानंद सरस्वती जी ने स्थापना करी थी, याद रखिएगा, दयानंद सरस्वती जी ने स्थापना की थी। ठीक, दयानंद सरस्वती जी ने स्थापना की थी। अच्छा, स्वामी विवेकानंद जी के द्वारा, हाँ बिल्कुल बात सही है, स्वामी विवेकानंद जी के द्वारा एक मिशन की स्थापना हुई थी, उसका नाम कोई बता सकता है? <clears throat> जल्दी से कमेंट करके बताएंगे। स्वामी विवेकानंद जी के द्वारा एक मिशन की स्थापना हुई थी स्वामी विवेकानंद जी के द्वारा, क्या आंसर हो जाएगा इसका? इसका आंसर क्या हो जाएगा? रामकृष्ण मिशन, रामकृष्ण मिशन होगा। रामकृष्ण मिशन की स्थापना कब हुई थी आपकी, किसके द्वारा हुई थी आपकी? राम, किसके द्वारा? स्वामी विवेकानंद जी के द्वारा। अच्छा, राजा राम मोहन रॉय, ये आपको जो नाम दिख रहा है राजा राम मोहन रॉय, ये इसका आंसर क्या हो जाएगा? ब्रह्मो समाज के फाउंडर कौन थे आपके? रामकृष्ण। ठीक, ईश्वर चंद्र विद्यासागर, ये आपका रीमैरिज एक्ट वगैरह था उसके लिए जाने जाते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर क्या कह रहा है? मीमकुट त्योहार पारंपरिक रूप से निम्नलिखित में से किस राज्य में मनाया जाता है? बताइए। मीमकुट फेस्टिवल, जल्दी से कमेंट करके बताएंगे बच्चा लोग कि मीमकुट जो त्योहार है आपका, इनमें से किस राज्य में मनाया जाता है? केरला में, उत्तराखंड में, बिहार में, मिजोरम में। सबसे ज्यादा नेशनल पार्क याद रखिएगा, कभी अगर आपसे पूछा जाए सबसे ज्यादा राष्ट्रीय उद्यान कहां पे है तो मध्य प्रदेश आंसर करिएगा। सबसे पुराना या भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान, first national park of India कौन सा होगा? उत्तराखंड में होगा। कौन सा? Jim Corbett. कौन सा हो जाएगा आपका? जिम कॉर्बेट हो जाएगा, याद रखिएगा, Jim Corbett first national park है ये। कहां पे है? उत्तराखंड में है। केरल में साइलेंट वैली है, आपको याद होगा। बिहार में कौन सा है? वाल्मीकि है। सेबीना का आंसर बिल्कुल सही है, Mizoram will be the correct answer. ठीक, देखो कभी भी अगर आपसे नेशनल पार्क से सवाल आए ना, एक होता है त्योहार से सवाल आता है, जैसे बिहू नाम का एक फेस्टिवल है, बिहू नाम का एक फेस्टिवल, वो कहाँ होता है? असम में होता है। ठीक, बिहू नाम का कहाँ होता है? असम में होता है। केरला में जो फेस्टिवल बनाया जाता है उसका नाम कोई बता सकता है? कभी भी अगर आपको पूछा जाए, केरला में जो होता है ओणम होता है। कौन सा होता है? ओणम होता है। आपको एक चीज बताता हूं, याद रखिएगा। देखो के से आपका क्या होगा? कर्नाटका। के ने से क्या होगा? कर्नाटका होगा। के से क्या होगा? कंबाला फेस्टिवल होगा। क्या होगा? कंबाला। और के से ही क्या होगा आपका? काली भैंस। क्या होगा? काली भैंस, अर्थात काली भैंस, अर्थात अगर आपको यह पूछा जाएगा बच्चा कि काली भैंस को जो होता है ना, जैसे कि हम लोग होते हैं कि हम सांडों का फेस्टिवल किसको कहते हैं, काली भैंस को दौड़ाया जाता है, उनका जो फेस्टिवल होता है वो कंबाला फेस्टिवल है। कहाँ पे होता है? कर्नाटका में होता है। एक और के बताऊं, एक और के से एक और आएगा कांतारा। एक पिक्चर आई थी जिसका नाम क्या था? कांतारा, उसमें यही फेस्टिवल दर्शाया गया था, याद रखिएगा ये बात। चलिए कह रहा है the currency of Egypt, Egypt की जो करेंसी है वो क्या है भाई बताइए? करेंसी ऑफ इजिप्ट, बिल्कुल हाँ, कंबाला जो होगा उससे काली भैंस हो जाएगा, वेरी गुड। और ओणम जो होता है ना, ओणम ये केरला में होता है। ये ओणम वल्लम काली बोट रेस होती है ना, इसी से संबंधित है वल्लम काली। एक फेस्टिवल होता है पोंगल, वो कहाँ पे होता है याद रखिएगा, तमिलनाडु में बनाया जाता है वो। चलिए अगले क्वेश्चन का आंसर देंगे। करेंसी ऑफ इजिप्ट पूछ रहा है, करेंसी ऑफ इजिप्ट। पाउंड जो होती है आपकी, ये मेनली आपकी यूके में पाई जाती है भैया, यूके में होती है। दिराम आपकी कहाँ की है? यूएई की है। रियल और दिनार, इनमें से कोई ऑप्शन बताएंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर क्या हो जाएगा? इजिप्ट की करेंसी का नाम क्या है, जल्दी से कमेंट करके बताएंगे। इजिप्ट की करेंसी इजिप्टियन पाउंड ही याद रखिएगा, ठीक है ना। क्या होता है? इजिप्टियन पाउंड, इजिप्टियन पाउंड इसका आंसर हो जाएगा। क्या कह रहा है? लाफिंग गैस का नाम क्या है भाई? Laughing gas is name given to nitrous oxide. Net देखो एक होता है आपका SO2, एक होता है NO2, ठीक, दो चीजें होती है। अगर आपको पूछा जाता है दोस्तों कि एसिड रेन का कारण क्या है, जो अम्लीय वर्षा होती है उसका कारण अगर आपको कभी पूछा जाएगा तो SO2 होगा और NO2 होगा, ठीक, नॉर्मल सी बात है ये। अब कभी अगर आपको पूछे कि भैया एसिड रेन का कारण क्या है, आपने बोला सल्फर डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, लेकिन जो लाफिंग गैस होती है, जो जैसे दंगे वगैरह हैं या कोई भीड़ ने ज्यादा आक्रमण कर दिया भैया, आक्रोश में आ गई, तो इसका यूज होता है लाफिंग गैस का, उसका आंसर क्या होगा? लाफिंग गैस का फॉर्मूला क्या हो जाएगा? नाइट्रस ऑक्साइड लिखूंगा, नाइट्रोजन ट्राइऑक्साइड, क्या NO3 होगा, क्या NO3 होगा या NO2 होगा? NO2 देखो मैंने आपको क्या बताया, अम्लीय वर्षा। कभी भी पूछा जाए कि भाई अम्लीय वर्षा में किन दो कारण, किन दो कंपाउंड्स के कारण ये होता है, तो SO2 और NO2।
गुड आफ्टरनून बच्चे, बी आंसर कर रहे हैं तो इसका आंसर क्या होगा? नाइट्रस ऑक्साइड हो जाएगा, नाइट्रस ऑक्साइड N2O जिसको हम कहते हैं। क्या कहते हैं? N2O। ये बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? कमेंट करके सब सब लोग बताइएगा ये बात समझ में आ गई। याद रखिएगा, देखो बात समझो मैं क्या कहना चाह रहा हूं, आपको इसमें कंफ्यूजन होगा N2O और NO2। N2 होता है नाइट्रस ऑक्साइड, समझना बात को, और अगर नाइट्रोजन डाइऑक्साइड पूछेगा तो NO2 होता है। लाफिंग गैस होती है वो इसकी वजह से होती है, नाइट्रस ऑक्साइड की वजह से, N2O की वजह से। लेकिन नाइट्रोजन डाइऑक्साइड पूछेगा तो वो NO2 आंसर आएगा। क्या आंसर आएगा उसका? NO2 आंसर आएगा। उसके बाद SO2 और NO2 क्या होंगे आपके? सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन डाइऑक्साइड। ये किसके लिए होते हैं? अम्लीय वर्षा। इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं? एसिड रेन। बहुत बार पूछा भी जाता है। क्या कह रहा है? Whose capital is Copenhagen? Copenhagen की राजधानी क्या है बताइए। क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर बताएंगे, कोपेनहेगन की राजधानी क्या है? गुड आफ्टरनून बच्चे। कोपेनहेगन की राजधानी क्या है? डेनमार्क, नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड, बताइए। मतलब कोपेनहेगन किसकी राजधानी है पूछ रहा है, जल्दी से कमेंट करके बताएंगे। फिनलैंड, डेनमार्क, फिनलैंड की तो क्या है आपका? हेलसिंकी है, पता ही होगा आप लोगों को, है ना, हेलसिंकी है आपकी। नॉर्वे की क्या है आपकी? नॉर्वे किसकी है भाई? क्या आंसर करेंगे इसका? इसका आंसर क्या होगा? डेनमार्क इसका आंसर हो जाएगा। क्या आंसर हो जाएगा? डेनमार्क इसका आंसर हो जाएगा। चलिए, कह रहा है national game of Sri Lanka, Sri Lanka का राष्ट्रीय गेम कौन सा है? जल्दी से कमेंट करके बताएंगे। नॉर्वे की याद, अच्छा नॉर्वे की नहीं बताई क्या? नॉर्वे की क्या है? ओस्लो है। स्वीडन की मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा जब ये एक लेक्चर खत्म हो जाएगा। नेशनल गेम ऑफ श्रीलंका, देखो श्रीलंका जो लोकेटेड है, अगर आपने कभी जैसे आपने मैप वगैरह में श्रीलंका को देखा हो तो श्रीलंका जो है, जैसे ये आपका भारत वाला पोर्शन है, ठीक है, ये आपका क्या है? भारत वाला पोर्शन है, ठीक, और यहाँ पे क्या है आपका? श्रीलंका है। यहाँ पे क्या है? श्रीलंका है। यहाँ पे जो ये आती है, ये चीज क्या आती है? ये है पाल्क स्ट्रेट, किसको कहते हैं ना, जिसके द्वारा श्रीलंका हमसे जुड़ा हुआ है, जिस रास्ते के द्वारा राम सेतु जो पाल्क स्ट्रेट दर्रा है, ये तमिलनाडु में एक जिला पड़ता है, वहां से इसको जोड़ा गया है, पाल्क स्ट्रेट कहते हैं। अब जो श्रीलंका है ये इसके आसपास है पानी पानी है, पानी में हम लोग कौन सा गेम खेल सकते हैं आप खुद बताओ। क्या कबड्डी आप पूरा पानी में खेल सकते हो? पानी के किनारे मुश्किल है।
हैंडबॉल, आर्चरी, आर्चरी तो क्या है, अंदर होती है भैया शूटिंग, तो इससे रिलेट कर सकते हो। वॉलीबॉल आपने पिक्चरों में देखा भी होगा कि जो वॉलीबॉल जो होता है समुद्र के किनारे भैया अपना लगाया नेट और अपना शुरू हो गए। तो याद रखिएगा श्रीलंका का नेशनल गेम कभी पूछा जाए तो क्या आंसर करेंगे, वॉलीबॉल। अगर बांग्लादेश का यही पूछ लेता, ये कबड्डी किसका है, ये है आपका बांग्लादेश का। किसका है ये, बांग्लादेश का है। चलिए, आर्चरी किसका है, भूटान का है। ये किसका है आपका, भूटान का है ये। देखो एक बात और याद रखना, अगर पूछा जाएगा भारत का सबसे छोटा पड़ोसी देश कौन सा है, तो आंसर क्या करोगे, भूटान। सबसे छोटा पड़ोसी देश भूटान है। एक बात और याद रखिएगा, भूटान छोटा है इसलिए निशाना लगाना आसान है, इसलिए कौन सा गेम होगा इसका, आर्चरी होगा, ठीक, तीरंदाजी। बताइए फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट कब आया था, लागू कब हुआ था, FEMA को लागू कब किया गया था, जल्दी से कमेंट करके बताएंगे FEMA को लागू कब किया गया था। FEMA फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट जो एक्ट था आपका, उसको लागू कब किया गया था, क्या 2000 में किया गया था, 2002 में किया गया था, 18 में किया गया था या 5 में किया गया था? फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट याद रखिएगा, इसकी फुल फॉर्म भी बहुत बार पूछी जाती है, नॉर्मल से पूछ लेगा FEMA की फुल फॉर्म क्या है, तो याद रखिएगा फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट। कब लागू हुआ था, ईयर 2004 में, 2000 में, ठीक है, जून में। रविंद्रनाथ टैगोर को गुरुदेव किसने बोला था, to to confer the degree of Gurudev to Rabindranath Tagore, किसने रविंद्रनाथ टैगोर को गुरुदेव की उपाधि दी थी, जल्दी से कमेंट करके बताएंगे। रविंद्रनाथ टैगोर को गुरुदेव की उपाधि किसने दी थी? रविंद्रनाथ टैगोर को देखो एक बात बताओ, बाल गंगाधर तिलक, लाल बल पल जो आपका स्प्लिट हुई थी आपकी कांग्रेस, उसमें ये नाम आपने सुना होगा। सुभाष चंद्र बोस का तो नाम आपने सुना ही होगा, इंडियन नेशनल आर्मी के निर्माता हैं। आपने ये सुना होगा कि इंडियन नेशनल आर्मी <clears throat> के निर्माता है सुभाष चंद्र बोस जी, करेक्ट। महात्मा गांधी सुना ही होगा सब लोगों ने, सरदार वल्लभ भाई पटेल। मैं इतना सा क्वेश्चन पूछ रहा हूं, आपने सुना होगा इंडियन नेशनल कांग्रेस के बारे में, किसके बारे में? इंडियन नेशनल कांग्रेस के बारे में, इंडियन नेशनल कांग्रेस।
इंडियन नेशनल कांग्रेस के बारे में आपने एक चीज सुनी होगी, क्या सुनी होगी भैया? इंडियन नेशनल कांग्रेस के अधिवेशन होते हैं टाइम टू टाइम पे, ये बात एग्री करोगे आप लोग। अब आपने ये सुना होगा सुभाष चंद्र बोस जो है वो दो बार इसके अध्यक्ष बनते हैं, 1938 में और 1939 में, ठीक। सरदार वल्लभ भाई पटेल 1931 को फंडामेंटल राइट्स होते हैं, महात्मा गांधी आपके 1924 वाले में बेलगाम अधिवेशन में इसको बनते हैं, ठीक। मेरा क्वेश्चन ये है कि जब 1938-39 में सुभाष चंद्र बोस इसके अध्यक्ष बनते हैं, ये जो जगह है आपकी ये है हरिपुरा जगह है, कहाँ पे है ये आपकी? हरिपुरा। ये जो जगह है आपकी तिरुपुरी है, कहाँ पे है ये? तिरुपुरी जगह है नाम। अब ये जगह कहाँ पे पड़ती है, मेरा क्वेश्चन ये है, क्वेश्चन नंबर टेन। इसका आंसर महात्मा गांधी है, बिल्कुल बात सही है, इसका आंसर महात्मा गांधी है। मैं बस इतना पूछ रहा हूं, ये जो सुभाष चंद्र बोस जी इंडियन नेशनल भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के ये अध्यक्ष बनते हैं, नॉर्मल सी बात है, ये 1938 में हरिपुरा में बनते हैं, 1939 में रिजाइन दे देते हैं। हरिपुरा जगह कहां पे है और 1939 में जो तिरुपुरी है ये जगह कहां पे है, बताइए क्या आंसर हो जाएगा। हरिपुरा जगह कहां पे है और तिरुपुरी जगह कहां पे है, कौन बताएगा? जैसे आपको ये पता होगा बेलगाम है, ये बेलगाम जो सरदार अपना महात्मा गांधी जी अधिवेशन में जब अध्यक्ष बनते हैं 1924 के, तो ये बेलगाम में बनते हैं। इकलौता ऐसा अधिवेशन है जब महात्मा गांधी को अध्यक्ष बनाया जाता है। कहां पे ये? कर्नाटका में है। अब ये बताइए हरिपुरा तिरुपुरी इस समय कहां पे है? जैसे मतलब वेस्ट बंगाल में है, उड़ीसा में है, बिहार में है, मध्य प्रदेश में है, कहां पे है ये? देखो हरिपुरा जो जगह है याद रखिएगा ये है गुजरात में। कहां पे है ये? गुजरात में है, ठीक। और ये जो जगह है आपकी, और ये जो जगह है आपकी ये है आपका मध्य प्रदेश में, याद रखिएगा। कभी अगर आपसे पूछा जाए, क्योंकि एक बार सीजीएल में ये पूछ लिया गया था सवाल, फिर से बता रहा हूं, 19 इसमें NTPC में सवाल आया था, ये सीजीएल में भी आया है। 38 में हरिपुरा जो जगह है जहां पे अधिवेशन होता है ये जगह आपकी गुजरात में है, और तिरुपुरी जो जगह है ये आपकी कहां पे है? मध्य प्रदेश में है। सूचना का अधिकार अधिनियम कब लागू हुआ? When did RTI जो था, राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट कब लागू हुआ था, बताइए जल्दी से कमेंट करके आंसर बताइए। क्वेश्चन नंबर 11 का आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 11 का आंसर क्या हो जाएगा? देखो नहीं पता है कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन यही मैं कह रहा हूं इस क्लास का महत्व यही है कि आपको चीजें क्या हो पता हो। आरटीआई को लागू कब किया गया था? सूचना का अधिकार जो होता है जिसका हम आरटीआई दाखिल करते हैं कि भैया हमें पता ही कितनी पोस्ट है, कितने फॉर्म भरे गए हैं, कितने लोग एलिजिबल हैं, कितने लोग शॉर्टलिस्ट किए हैं, उसके लिए आरटीआई होता है। आरटीआई कब लागू हुआ था? 12 अक्टूबर 2005 को लागू हुआ था। निम्नलिखित में से कौन सी रबी की फसल नहीं है? रबी की फसल नहीं है, बताइए जल्दी से कमेंट करके बताएंगे रबी की फसल कौन सी नहीं है, पूछ रहा है ये।
राबी की फसल कौन सी नहीं है पूछ रहा है, जल्दी से कमेंट करके बताएंगे। राबी और खारीफ, देखो खारीफ फसल क्या होती कैसे याद रखोगे? बारिश खराब है, बारिश खराब है, बारिश कब आती है? जुलाई के सीजन में आती है, ठीक। तो कभी भी आपसे पूछा जाए जो खरीफ की फसल होती है, जो आपकी खरीफ की फसल होती है वो कब आती है, वो कब उगाई जाती है, तो ये जुलाई में उगाई जाती है। इसकी हार्वेस्टिंग कब होती है, कटाई कब होती है, ये आपकी अक्टूबर नवंबर में इसकी हार्वेस्टिंग हो जाती है, नॉर्मल सी बात। बात करते हैं राबी की, जो राबी की फसल होती है इसको हम लोग क्या करते हैं भैया, मार्च अप्रैल में इसको क्या करते हैं, उगाते हैं। और कटाई कब होती है इसकी, आपकी हार्वेस्टिंग कब होती है, हार्वेस्टिंग याद रखिएगा कब होती है बच्चा, कब होती है, जुलाई में, जून जुलाई में इसकी हार्वेस्टिंग हो जाती है, ठीक। अब आपसे पूछ रहा है कि राबी की फसल कौन सी नहीं है, राबी की, तो क्या आपका गेहूं राबी नहीं है, चना नहीं है, मक्का नहीं है, सरसों नहीं है, बताइए। देखो राबी कौन कौन से हैं, वीट है, बार्ले है, ओट्स है, ठीक। राबी में कौन कौन से आते हैं, वीट आता है, बार्ले आता है, ओट्स आता है, ठीक है, ग्राम आता है, मस्टर्ड आता है, ये सब किसमें आते हैं, राबी में आते हैं। खरीफ में कौन कौन से आते हैं आपके, खरीफ में कौन कौन से आते हैं, सबसे बड़ा जो आता है खरीफ में आता है मक्का, ठीक। तो मक्का क्या होता है आपको, ये किसकी फसल है आपकी, ये खरीफ की फसल है। किसकी है, खरीफ की है। खरीफ के और एग्जाम्पल क्या होते हैं, ग्राउंडनट है, पल्सेस है, सोयाबीन है आपके। इसके एग्जाम्पल कौन कौन से हैं बाबू याद रखिएगा, पल्सेस है आपके, सोयाबीन है, ठीक, ग्राउंडनट है आपका। ये सब किसके एग्जाम्पल हैं दोस्तों याद रखिएगा, किसके हैं, खरीफ की फसल के एग्जाम्पल है। क्या कह रहा है आपका, कह रहा है सिकंदराबाद, इसको हैदराबाद बोला जाता है, उसको इंडिया में, जो इंडियन यूनियन में इसको शामिल किया गया था, कौन से ऑपरेशन के थ्रू इसको शामिल किया गया था, बताइए। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का आंसर क्या हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर थर्टीन का आंसर क्या हो जाएगा, जल्दी से कमेंट करके बताएंगे। आपके कमेंट ही नहीं दिख रहे हैं भैया, चलिए आ गया। जो आपका सिकंदराबाद को हमने मतलब इंडिया जो हैदराबाद है उसको भारत में मिलाया था किस ऑपरेशन के थ्रू, सरदार वल्लभ पटेल की एक बहुत फेमस कहानी है, क्या होगा इसका आंसर? ऑपरेशन विजय तो कारगिल के टाइम पे चलाया गया था। सी आंसर कर रहे हैं कुछ बच्चे, बी आंसर कर रहे हैं कुछ बच्चे, ए आंसर कर रहे हैं। क्या हो जाएगा इसका आंसर बाबू बताइए? ऑपरेशन ट्राइडेंट तो ये नेवी के द्वारा चलाया गया था, बिल्कुल सही है आंसर रूपाली का, पोलो आंसर आएगा। क्या आंसर आएगा बाबू? पोलो आंसर आएगा, ठीक। ऑपरेशन ट्राइडेंट जो है ना ये नेवी के द्वारा चलाया गया था, और आपने सुना होगा कि हम लोग इंडियन नेवी डे चार दिसंबर को मनाते हैं, सुना है ना ये बात? नेवी डे बनाने का मकसद ही ये था कि ऑपरेशन ट्राइडेंट को हमने लॉन्च किया था, इंडियन नेवी ने लॉन्च किया था 1971 के वॉर में। कब लॉन्च किया था? 1971 के वॉर में इंडियन नेवी ने एक ऑपरेशन चलाया था, ऑपरेशन ट्राइडेंट, इसी दिन चलाया था, इसलिए 4 दिसंबर को हम लोग क्या बनाते हैं? इंडियन नेवी डे। जैसे एयरफोर्स डे 8 अक्टूबर को होता है वैसे ही। और ऑपरेशन पोलो चलाया गया था 1948 में। ऑपरेशन विजय कब चलाया गया था? कारगिल में, जो हमने कारगिल का ऑपरेशन जीता था, कारगिल जो वॉर हुआ था आपका, ये कब था? 1999 में। चलिए क्या कह रहा है अगला, कुंभ मेला कहां पे नहीं लगता है? बताइए, कुंभ मेला कहां पे नहीं लगता है? इलाहाबाद में, उज्जैन में, पुरी में, हरिद्वार में। क्वेश्चन नंबर 14 का आंसर बताएंगे। कुंभ मेला देखो इलाहाबाद में आपने सुना होगा, प्रयाग में लगता है, उज्जैन में लगता है, पुरी में नहीं लगता। पुरी की जगह यहाँ पे क्या लिख सकते हैं हम लोग? नासिक। क्या होगा यहाँ पे? क्या हो जाएगा? नासिक हो जाएगा। भारत का पहला डिजिटल गांव कौन सा है? बताइए। क्वेश्चन नंबर 15 का आंसर बताएंगे। भारत का पहला डिजिटल गांव कौन सा है? अकोड़ा है, उदंत्री है, चिंगासी है, खोनका है, सोनापोड़ा है, नमस्ते मास्टर नमस्ते नमस्ते वासी, जो भी लिखा है मतलब वो पढ़ रहा हूं आपके लिए ऑप्शंस। बताइए पहला डिजिटल गांव कौन सा है भारत का? यस, नासिक। देखो नासिक में लगता है आपका, प्रयागराज में होता है, ठीक है, हरिद्वार में होता है, इलाहाबाद में होता है। बी आंसर कर रहे हैं, सी आंसर कर रहे हैं। पहला डिजिटल गांव पूछा जाएगा। ये जो गांव है ना, ये है आपका केरल का। इसका आंसर होगा अकोदरा। कहां पे है ये आपका? ये केरल में है, याद रखिएगा। कहां पे है? केरल में है। चलिए कह रहा है अभी तक नेशनल इमरजेंसी जो है आपकी कितनी बार भारत में लग चुकी है सिंस इंडिपेंडेंस। मैंने आपको एक क्वेश्चन करवाया था कुछ दिन, एक डेढ़ महीने पहले, शायद 15-20 दिन पहले, उसमें यह बताया था कि इमरजेंसी से संबंधित आर्टिकल कौन सा है, अनुच्छेद मैंने आपको बताया था आर्टिकल। अब क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, नेशनल इमरजेंसी भारत में कितनी बार लगी है। अब थोड़ा ध्यान से पढ़ना, कौन सा बोल रहा है ये, राष्ट्रीय आपातकाल के बारे में बात कर रहा है। राष्ट्रीय आपातकाल, नेशनल इमरजेंसी, राष्ट्रीय आपातकाल कितनी बार लगा है, बताइए क्या आंसर हो जाएगा। Yes, Akodara will be the right answer. National emergency Bharat में टोटल कितनी बार लग चुकी है अभी तक?
थ्री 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 बिल्कुल सही आंसर है, तीन बार लग चुकी है, याद रखिएगा। अच्छा एक अगर आप एक बात बताओ, कभी अगर आपसे पूछा जाएगा, याद रखिएगा आपातकाल जो होता है दोस्तों, जो आपातकाल होता है इसको हम क्या कहते हैं इंग्लिश में? इमरजेंसी कहते हैं। क्या कहते हैं? इमरजेंसी। ठीक, जो इमरजेंसी होती है ये आर्टिकल 352 है, आर्टिकल 356 है और आर्टिकल 360 है, करेक्ट। अब मुझे ये कौन कमेंट करके बताएगा, ये तो आपका हो गया राष्ट्रीय आपातकाल, ठीक। अब ये बताइए मुझे इनमें से राष्ट्रपति शासन कौन सा होता है? क्या पूछ रहा है ये? प्रेसिडेंट रूल कौन सा होता है इसमें? प्रेसिडेंट रूल आपका कौन सा होता है बताइए। इन तीनों में से कौन सा आर्टिकल, कौन सा अनुच्छेद जो है वो राष्ट्रपति शासन से संबंधित है, बताइए आंसर क्या होगा। हाँ बच्चे ये प्रीवियस ईयर ही है क्वेश्चंस। जैसे देखो मैं पांच क्वेश्चन उठाता हूं NTPC से, पांच क्वेश्चन उठाता हूं RPF कांस्टेबल के एग्जाम से, पांच क्वेश्चन RPF SI से, और पांच दस पंद्रह अपने डाल देता हूं मॉक टेस्ट उसी से संबंधित। अब यही सेम लेवल है, इससे ऊपर लेवल नहीं आएगा, ये गारंटी है। कांस्टेबल का बोलोगे तो थोड़ा कम आएगा, SI का थोड़ा सा ज्यादा आएगा। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की मैंने सीरीज चलाई थी ना, तो हफ्ते में तीन दिन वो करवाया करेंगे, प्लस ये क्या है मिक्स है, NTPC भी है, कांस्टेबल भी है, TECHNICIAN भी है, सब है इसमें, ALP भी है। बताइए राष्ट्रपति, ना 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 ना, थोड़ा सोच समझ के, राष्ट्रपति शासन का कौन सा आर्टिकल होगा भाई? प्रेसिडेंट रूल किसमें आता है? प्रेसिडेंट रूल जो है आपका वो किसमें आता है अगर आपको पूछा जाएगा तो क्या आंसर करेंगे? 360 विल बी 360 जो होता है दोस्तों वो होता है फाइनेंशियल इमरजेंसी। कौन सा ये होता है? कौन सा? वित्तीय आपातकाल, वित्तीय आपातकाल, ठीक है। 352 कौन सा होता है? राष्ट्रीय आपातकाल हो जाता है ये वाला। और 356 कौन सा होता है? ये होता है आपका कौन सा? प्रेसिडेंट रूल, मतलब राष्ट्रपति शासन जिसको हम कहते हैं, याद रखिएगा। 356, यस वेरी गुड। 352 होगा नेशनल इमरजेंसी, 56 राष्ट्रीय आपातकाल, 360 क्या होगा? वित्तीय आपातकाल। और हमारे देश में आज तक कौन सा आपातकाल? राष्ट्रपति शासन तो हर राज्य में लगता ही रहता है, आपने सुना ही होगा, यहाँ राज्य में लग गया, इस राज्य में। 360 आर्टिकल जो है वो है आपका कौन सा? फाइनेंशियल इमरजेंसी, वित्तीय आपातकाल उसको कहते हैं। क्या आंसर हो जाएगा इसका?
क्वेश्चन कह रहा है कि चितरंजन लोकोमोटिव वर्क, जिसको हम चितरंजन लोकोमोटिव वर्क कहते हैं, कौन सी पंचवर्षीय योजना में शामिल हुआ था? पंचवर्षीय योजना कौन सी थी जिसको शामिल किया गया था? थोड़ा सा अच्छे लेवल का सवाल है ये, SI के लेवल का सवाल है, बताइए। चितरंजन लोकोमोटिव वर्क की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना के दौरान की गई थी? हाँ जी बिल्कुल। चलिए, Chittaranjan locomotive work was established during which five year plan? Second, third, fourth, first. इसका आंसर क्या होगा? फर्स्ट। अच्छा आपको एक चीज बताता हूं, थोड़ा ध्यान से सुनना। कभी भी आपके दिमाग में या आपको कभी भी पूछा जाए ना इसके बारे में, किसके बारे में? फाइव ईयर प्लान मतलब पंचवर्षीय योजना। पहला पहला क्वेश्चन ये पूछा जाएगा कि ये स्टार्टिंग कब हुआ, तो आप बोलोगे सर ये 1951 में स्टार्ट हुए थे। 1951 से 1956 तक हुए थे पहला। दूसरा हुआ था 1956 से आपका 1961 तक। तीसरा हुआ था 1961 से 1966 तक। अब आप बोलोगे सर जब पांच पांच साल के गैप में हो रहे हैं तो अगला भी 1966 से 1971 होगा। बस यही गलती मत करना, बहुत बार एग्जाम में पूछा भी गया है। क्या हुआ था, 1966 से 1969 तक प्लान हॉलिडे चलाया गया था। प्लान हॉलिडे, एक प्लान हॉलिडे हो, रोलिंग प्लान। अब इसीलिए याद रखिएगा, बहुत बार पूछा जाता है कि जो चौथी पंचवर्षीय योजना थी, जो फोर्थ फाइव ईयर प्लान था, वो कब आया था, क्योंकि लोगों को याद होता है कि हाँ उन्नीस सौ इक्यावन में शुरू हुए थे तो उसके हिसाब से चौथा वाला है वो छियासठ से लेके इकहत्तर तक आया होगा। लेकिन याद रखिएगा जो फोर्थ फाइव ईयर प्लान था, फोर्थ वाला, वो 1969 से 1974 तक आया था। ये बात याद रखना बस, ठीक। 69 से 74। क्या इनमें से जी सेवन का ग्रुप का मेंबर कौन नहीं है भाई? Which of the following country is not a member of G seven? जी जय गुरु जी, गुड इवनिंग। हो गई आपकी वो। हाँ भाई बताइए जी सेवन का मेंबर कौन नहीं है? Germany, Canada, Italy, China. G seven संगठन आपने सुना भी होगा। जी सेवन का मेंबर याद रखिएगा, इंडिया मेंबर नहीं है इसका। इंडिया इसका मेंबर, इंडिया इसका मेंबर नहीं है। लेकिन इंडिया किसका मेंबर है भाई? इंडिया जी ट्वेंटी का मेंबर है, ये बात याद रखिएगा। इंडिया जी ट्वेंटी का मेंबर है, जी सेवन का ना है, ठीक। अब जर्मनी, कनाडा, इटली, चाइना, क्या आंसर हो जाएगा इसका?
बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही आंसर है, चाइना है। अच्छा जी सेवन जो है, जी सेवन का मतलब पता है क्या होता है? जी सेवन का मतलब है सात देश हैं इसमें। जी ट्वेंटी यहाँ पे लिखा है, जी ट्वेंटी का मतलब इसमें बीस देश हैं। आपने सुना भी होगा, देखा भी होगा कि जी ट्वेंटी दो हज़ार तेईस वाली जम्मू कश्मीर में हुई थी बड़े जोर शोर से, करेक्ट। अगली साल वाली कहाँ होनी है अगर आपसे पूछा जाएगा तो क्या आंसर करोगे? जी ट्वेंटी दो हज़ार चौबीस की कहाँ होनी है? ब्राजील में होनी है। कहाँ होनी है? ब्राजील में होनी है। अगर आपसे पूछा जाए जी सेवन समिट कहाँ होनी है भाई 2024 की, क्या आंसर करेंगे? इटली में होनी है। जी सेवन में टोटल मेंबर्स कितने हैं? सात हैं। कौन है आपके? यूएसए है, यूके है, फ्रांस है और जापान है। चार और ये और तीन ये हो गए, सात हो गए। कोलेरा डिजीज जो होता है किसके द्वारा कॉज्ड होता है बताइए, जल्दी से कमेंट करके बताएंगे। जो कोलेरा बीमारी होती है आपकी वो किसके द्वारा होती है? Cholera disease is caused by bacteria, fungus, protozoa, virus. जैसे एड्स क्या है, एक तरीके का वायरस है। बताइए क्या आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 19 का। कोलेरा जो बीमारी है वो किस तरीके की बीमारी है? कोलेरा याद रखिएगा एक तरीके का क्या है, ये बैक्टीरिया वाली बीमारी है, बैक्टीरिया। वाइब्रो कोलेरा आपने सुना होगा, cholera is caused by vibrio cholerae. Losar जो फेस्टिवल है आपका, जो लोसर फेस्टिवल है celebrated by the people of Monpa tribe, इस जो मोनपा जनजाति के लोगों के द्वारा मनाए जाने वाला लोसर त्योहार है, किस राज्य से संबंधित है बताइए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का आंसर बताएंगे क्या होगा। लोसर फेस्टिवल किस राज्य से संबंधित है भाई? लोसर फेस्टिवल इनमें से किस राज्य से संबंधित है? देखो जैसे मैंने आपको बताया भी था, असम में जो फेमस फेस्टिवल है जो बहुत बार पूछा भी जाता है, क्या आंसर होगा इसका? बिहू आंसर हो जाएगा। ठीक, गुजरात में आपको पता ही है कि गरबा बहुत ही फेमस फेस्टिवल है, अपनी दयाबेन गरबा करती देखी भी गई है। इसका आंसर क्या होगा अपना? अरुणाचल प्रदेश। विजय हजारे ट्रॉफी का संबंध किससे है भाई? क्या कह रहे हो, हमसे नहीं है? Vijay Hazare trophy badminton, cricket, football, hockey, पता है बहुत बार पूछा जाता है इंडिया का नेशनल गेम क्या है, वो लोग हॉकी मार देते हैं, सही भी हो जाता है, लेकिन ऑफिशियल जो आरटीआई दाखिल की गई थी उसमें कोई ऑफिशियल गेम हमारा भारत का नहीं बताया गया था। जिस हिसाब से क्रिकेट की पॉपुलैरिटी है, क्रिकेट कोई कर दे।
क्या आंसर हो जाएगा इसका? देखो कभी भी पूछे ना बैडमिंटन से संबंधित ट्रॉफी कौन सी है, तो सुधीरमन कप याद रखिएगा, सुधीरमन कप, ठीक। उसके बाद Thomas cup, Sudirman cup, Thomas cup. Cricket से संबंधित पूछी जाएंगी तो सीआईडी याद रखिएगा, सीके नायडू, ईरानी, ये कौन सा है आपका? दियोधर ट्रॉफी। फुटबॉल से आपका पता ही है आपको, मर्डका कप याद रखिएगा, रोवर्स कप। आंसर क्या होगा इसका? क्रिकेट इसका आंसर हो जाएगा। चलिए क्या कह रहा है, इनमें से कौन सा करेक्टली मैच नहीं है? एक तरफ, एक तरफ क्या है आपका, एक तरफ क्या है आपका करेक्टली मैच नहीं है, एक तरफ आपके दिन दे रखे हैं, एक तरफ आपका दे रखा है तारीख दे रखी है, एक तरफ दिन दे रखी है। कि आर्मी डे कब होता है? पंद्रह जनवरी को होता है, चार दिसंबर को नेवी डे होता है, एक फरवरी को इंडियन कोस्ट गार्ड डे होता है, अठारह अक्टूबर को इंडियन एयरफोर्स डे होता है। क्या गलत है इसमें से? हम्म सुधीरमन कप होगा, थॉमस कप हो गया आपका, उबर कप हो गया, सब बैडमिंटन से रिलेटेड है। बताइए क्या आंसर हो जाएगा? इंडियन एयरफोर्स डे अठारह अक्टूबर को होता है कि आठ अक्टूबर को होता है? कब होता है ये आपका? आठ अक्टूबर को होता है, याद रखिएगा। तो इसका आंसर क्या होगा आपका? इंडियन एयरफोर्स डे हो जाएगा, क्योंकि एयरफोर्स डे कब होता है? आठ अक्टूबर को बनाया जाता है। कह रहा है यूएनडीपी की फुल फॉर्म क्या है? बहुत ही आसान क्वेश्चन है, यूएनडीपी की फुल फॉर्म क्या है? Yes very good, C answer कर रहे हैं, सी। हाँ भाई सी नहीं होगा। देखिए इंडियन, देखो पूछ रहा था क्वेश्चन में, पूछा था कौन सा गलत है, कौन सा करेक्टली मैच नहीं है। तो आर्मी डे पंद्रह जनवरी को होता है, बात सही है। एक फरवरी को आईसीजे डे होता है, चार दिसंबर को मैंने अभी बताया ऑपरेशन ट्राइडंट शुरू हुआ था, नेवी डे होता है। आठ अक्टूबर को होता है इंडियन एयरफोर्स डे। अठारह अक्टूबर लिखा है ना, अठारह नहीं आठ अक्टूबर। कह रहा है यूएनडीपी की फुल फॉर्म क्या होती है? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का आंसर बताएंगे। यूएनडीपी की फुल फॉर्म क्या होती है?
यूएनडीपी की क्या होगी? यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम। बहुत बढ़िया। हेडक्वार्टर पूछा जाएगा न्यूयॉर्क में। कह रहा है 2011 के सेंसस जनगणना के हिसाब से कौन सी जो आपकी भारत में सबसे कम आबादी वाला, सबसे कम पॉपुलेशन कहां पे है, बताइए क्या आंसर हो जाएगा। सबसे ज्यादा पॉपुलेशन कभी भी आपसे पूछे तो क्या आंसर करोगे? उत्तर प्रदेश, है ना, उत्तर प्रदेश हमेशा। सबसे बड़ा अगर राज्य पूछेगा क्षेत्रफल के आधार पे, एरिया के आधार पे, तो क्या आंसर करेंगे? राजस्थान। सबसे छोटा क्या होगा, गोवा होगा कि सिक्किम होगा? ये क्वेश्चन में पूछ रहा है कहां पे सबसे कम जनसंख्या है। क्वेश्चन नंबर 24। ओके सबीना, बताइए क्या आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 24 का? सिक्किम होगा कि गोवा होगा? श्योर है पक्का? देखो सिक्किम में सबसे कम पॉपुलेशन है, गोवा क्या है एरिया के हिसाब से सबसे कम है, एरिया में सबसे स्मॉलेस्ट है ये। कह रहा है where is the famous lotus temple, कहां पे लोकेटेड है भाई बताइए, लोटस टेम्पल आपका कहां पे लोकेटेड है? क्वेश्चन नंबर 25। अगर आपसे ये पूछा जाएगा ना कि सबसे बड़ा राज्य कौन सा है एरिया के हिसाब से, लिख लीजिएगा। अगर एरिया के हिसाब से, क्षेत्रफल के हिसाब से पूछेगा बिगेस्ट, तो क्या आंसर करेंगे हम लोग? राजस्थान। और अगर पॉपुलेशन के हिसाब से पूछेगा सबसे ज्यादा पॉपुलेशन कहां पे है, पॉपुलेशन मैक्सिमम, आंसर क्या होगा इसका? उत्तर प्रदेश। बताइए प्रसिद्ध लोटस टेम्पल कहां पे स्थित है? क्वेश्चन नंबर 25। प्रसिद्ध लोटस टेम्पल आपका कहां पे स्थित है? प्रसिद्ध लोटस टेम्पल कहां पे स्थित है? न्यू दिल्ली में है, नॉर्मल सी बात है ये तो, कहां पे है? न्यू दिल्ली में है। Where the following is longest river in yes Bharat. अब थोड़ा ना ढंग से पढ़ना क्वेश्चन को। अब मैं मान लो इस ऑप्शन में मैं ब्रह्मपुत्रा दे दूं तो क्या आप ब्रह्मपुत्रा पे क्लिक करोगे? मैं ऑप्शन में इसमें एक और ऑप्शन जोड़ रहा हूं ब्रह्मपुत्रा का, तो आप क्या ब्रह्मपुत्रा पे क्लिक टिक मारेंगे? भारत की सबसे लंबी नदी पूछ रहा है भारत की, क्या आंसर हो जाएगा? भारत की सबसे लंबी नदी, गंगा, बिल्कुल बात सही है। देखो गंगा 2525 किलोमीटर इसकी लेंथ है। कहां से निकलती है? गंगोत्री से निकलती है। अगर पूछा जाएगा दूसरी सबसे लंबी नदी कौन सी है, सेकंड लॉन्गेस्ट अगर आपसे पूछा जाएगा एग्जाम में, तो क्या आंसर करेंगे? गोदावरी। क्या आंसर करेंगे? गोदावरी। ठीक है, थर्ड लॉन्गेस्ट पूछेगा, तीसरी सबसे लंबी नदी कौन सी है, तो क्या आंसर करेंगे? कृष्णा आंसर करेंगे। महानदी कहां से निकलती है? ये ये आपकी छत्तीसगढ़ से। नर्मदा कहां पे है आपकी? अमरकंटक प्लेट्यू से निकलती है। अमरकंटक प्लेट्यू कहां पे है ये? मध्य प्रदेश में। कृष्णा नासिक त्र्यंबकेश्वर। कह रहा है इनमें से कौन सा जो है विच विंबलडन चैंपियनशिप जो होती है वो किस खेल से संबंधित है? क्वेश्चन नंबर 27, जो विंबलडन चैंपियनशिप है वो किस खेल से संबंधित है, जल्दी से कमेंट करके बताएंगे। विंबलडन चैंपियनशिप मैंने आपको बताया भी था एक बार जब मैंने क्वेश्चन करवाया था, याद रखिएगा। कभी भी आपको पूछे कि जो टेनिस गेम होता है ना, टेनिस टेनिस जो गेम होता है उसमें A F W U, A F W U Australian Open, French, Wimbledon और यूएस ओपन, और क्या होगा आपका? यूएस ओपन होगा, याद रखिएगा। अब इन चारों में सबसे पुरानी पूछेगा, सबसे पुरानी कौन सी है आपकी? सबसे पुरानी कौन सी है आपकी? विंबलडन चैंपियनशिप है, याद रखिएगा। और इस किससे संबंधित है? ये आपकी टेनिस से संबंधित है। ये आंसर हो जाएगा, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। क्या कह रहा है, इनमें से आपका Indian state does not share land boundary, China के संग सीमा कौन नहीं बनाता है? क्वेश्चन थोड़ा देख के पढ़िएगा, यहां पूछ रहा है बाबू नहीं, कौन नहीं बनाता है, बताइए क्या आंसर हो जाएगा। कौन आपकी सीमा नहीं बनाता है पूछ रहा है ये। कौन आपकी सीमा नहीं बनाता है? देखो चाइना से कभी भी पूछा जाए ना तो याद रखिएगा झूसा है, ठीक, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, ये क्या होगा? अरुणाचल प्रदेश। ठीक, इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? हिमाचल प्रदेश है, बिहार इसका आंसर हो जाएगा, correct, yes. Question number 29 कह रहा है the newer younger deposit of the flood plain. उत्तर भारत के मैदान में, बाढ़ के मैदान में नए और युवा, नए हो और युवा हो, नए हो और युवा हो, तो क्या आंसर हो जाएगा इसका? उत्तर भारत के मैदान में, बाढ़ के मैदान में नए युवा निष्पों को क्या कहा जाता है? खादर कहा जाता है, बांगर कहा जाता है, भाबर कहा जाता है, या तिराई के क्षेत्र कहा जाता है? तो khadar will be the correct answer. ठीक, बहुत बढ़िया। कह रहा है out of which of the following which one is not accepted as वर्ण। चार वर्ण होते हैं, ब्रह्मा, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र। ब्राह्मण ब्राह्मण होता है, ब्राह्मण पंडित जी होते हैं अपने, राजपूत साहब होते हैं, राजपूत होता है, वैश्य होता है, शूद्र होता है। ब्रह्मा, क्षत्रिय, क्या आंसर हो जाएगा इसका? राजपूत आपका कोई वर्ण नहीं होता है। Which of the following state host the Suraj Kund craft Mela? Suraj Kund craft Mela इनमें से का, सूरज कुंड अंतरराष्ट्रीय शिल्प मेला इनमें से कहां पे मेजबानी करता है भैया? बताइए क्वेश्चन नंबर 31 का आंसर क्या होगा? सूरज कुंड क्राफ्ट मेला जो है इनमें से कौन सा राज्य जो है उसकी मेजबानी करता है? हरियाणा, बिहार, राजस्थान, छत्तीसगढ़, झारखंड। हरियाणा बिल्कुल सही आंसर है बच्चे, बहुत बढ़िया। कह रहा है the by which of the map, map के द्वारा हम लोग क्या क्या फाइंड कर सकते हैं भाई? क्वेश्चन नंबर 32, मैप के द्वारा मानचित्र का उपयोग करके आप क्या पा सकते हैं? मानचित्र का उपयोग करके आप जो है क्या पा सकते हैं? देखो डिस्टेंस मिल सकता है मैप के द्वारा, मिल सकता है। डायरेक्शन मिल सकती है भाई, हाँ अगर ये मैप में दिखा दोगे तो कुल मिला के क्या होगा, ऑल ऑफ द अबव हो जाएगा। द फेमस बुक जो आपकी विंग्स ऑफ फायर आपकी जो बुक है किसकी आत्मकथा है? जल्दी से कमेंट करके बताइए जो फेमस बुक है आपकी विंग्स ऑफ फायर। देखो सरोजनी नायडू की जो बुक है आपकी ब्रोकन विंग्स, ब्रोकन विंग्स।
ठीक, ब्रोकन क्या है? विंग्स है। इनका बर्थडे कब होता है आपका? तेरह फरवरी को होता है। इस दिन हम लोग क्या बनाते हैं? नेशनल वुमेन्स डे बनाते हैं। क्या बनाते हैं? National women's day. आंसर क्या हो जाएगा आपको? डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम साहब। कह रहा है ओल्डेस्ट नेशनल पार्क, मैंने आपको भी थोड़ी देर पहले ही बताया था इसका आंसर, थोड़ी देर पहले ही इसका आंसर बताया था मैंने। क्या आंसर हो जाएगा इसका? Oldest national park of India का आंसर क्या होगा? पहले इसका नाम क्या था? हेले नेशनल पार्क था, है ना। कान्हा नेशनल पार्क मध्य प्रदेश, मुंदमलाई कहां पे है? तमिलनाडु में है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, देखिए ओल्डेस्ट कभी भी अगर आपसे देखो दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे, बोलेगा भैया टोटल नेशनल पार्क बता दो, टोटल नेशनल पार्क बता दो, तो क्या आंसर करोगे? 106 है। ठीक, सबसे बड़ा अगर पूछा जाएगा, बिगेस्ट अगर आपको पूछेगा तो क्या आंसर करोगे? Hemis national park, Hemis national park. ठीक, अगर पूछा जाएगा स्मॉलेस्ट बता दो, सबसे छोटा, तो क्या आंसर करोगे? साउथ बटन। भैया बटन छोटा होता है, south button national park, normal सी बात है। कहाँ पे है? अंडमान में है। ये कहाँ पे है आपका? लद्दाख में है। ठीक, इसका आंसर क्या होगा? Jim Corbett. कब स्थापना हुई थी इसकी? 1936 के इसकी स्थापना हो गई थी, याद रखिएगा। इसका पहले नाम क्या था? किस किस जब स्थापना हुई थी तो नाम पता है क्या था? Hailey national park, Hailey national park, Hailey national park इसका नाम था जब इसकी स्थापना हुई थी 1936 में। ठीक है, चलिए चलिए ठीक है, जितने भी बच्चे लाइव आए थे सबका बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच. मिलते हैं कल सेम टाइम पे, thank you so much. Please session कैसा लगा आपको कमेंट करके जरूर बताइएगा। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, मस्त रहिएगा। थैंक यू सो मच, जय हिंद, जय भारत। ठीक है, हाँ बच्चे इसी टाइम पे अब डेली जो क्लास है आपकी, डेली जो आपकी क्लास है, डेली जो आपकी क्लास है बाबू 1 पीएम पे हुआ करेगी। ठीक है, रूपाली आप पूछ रहे थे शायद, रूपाली जितने भी बच्चे पूछ रहे थे, किरण और सबीना शायद, ठीक है, सारे के और एम जितने भी बच्चे आप लोग हैं, टाइम क्या है, 1 पीएम पे एक क्लास हुआ करी, स्पेशली फॉर किसके लिए, railway वगैरह के लिए, याद रखिएगा। ठीक है, चलिए फिर जितने भी बच्चे लाइव आए थे सबका बहुत बहुत शुक्रिया, thank you so much Juhi.
जय हिंद जय भारत। आपको लेक्चर कैसा लगा प्लीज कमेंट करके जरूर बताइएगा एंड में, ठीक है, जब ये लेक्चर खत्म हो जाए। Thank you so much guys, thank you so much.